नमस्ते दोस्तों, सबसे पहले एक कोट से हम लोग डिस्कशन का शुरुआत करते हैं। इस कोट में कहा जाता है कि जिंदगी में जो कुछ भी होता है किसी वजह से होता है, या तो वह आपको कुछ बनाकर जाता है या फिर कुछ सिखाकर। यहाँ पे क्लियर एग्जाम्पल दिया जाता है एग्जाम का। अगर आप पास हो जाते हो तो कुछ बन जाते हो, और अगर आप फेल हो जाते हो तो कुछ सीख कर जाते हो, जिससे कि जो आपने गलतियां की है उसको सुधार कर फिर से आप पास हो जाते हो, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हो। आइए फिर आज का डिस्कशन शुरू करते हैं। आज का डेट है 5 दिसंबर 2023 और अभी हम डिस्कस करेंगे the Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हिंदी में। तो सबसे पहले हम लोग एक वर्ल्ड लोकेशन देखेंगे, गयाना, जिसे गुआना भी कहा जाता है, जो कि साउथ अमेरिका का एक कंट्री है, ठीक है। और इसकी जो राजधानी है वो है जॉर्ज टाउन। नाम याद रखिएगा, जॉर्ज टाउन जो है इसकी राजधानी है। और इसके सराउंडिंग कंट्रीज में जैसे कि ब्राजील आता है, वेनेजुएला आता है, उसके बाद जो नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र में है, ठीक है, जो गुआना के नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र में है वहाँ पे अटलांटिक ओशन भी है, तो ये ध्यान रखिएगा। और इसमें कुछ महत्वपूर्ण रिवर्स भी हैं, जैसे कि कुरेंटाइन, बर्विश, सभी चीज़ों को हम लोग मैप में देख लेंगे। उसके बाद वहाँ के इंपॉर्टेंट पर्वत को भी देख लेंगे, जैसे कि सबसे ऊंची चोटी जो है मोंटे रोराइमा, ठीक है, सबसे ऊंची चोटी है। और सबसे प्रमुख पर्वत जो है माउंट अयंगन है, ठीक है। तो सभी चीज़ों को हम लोग विस्तार से पढ़ लेंगे। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है, चक्रवात के कारण हुई बारिश से चेन्नई रुकी और 6 लोगों की मौत हो गई। अभी लगातार जो है मिचोंग चक्रवात का प्रकोप बना हुआ है 4 राज्यों में, ठीक है, जैसे कि उड़ीसा हो गया, तेलंगाना हो गया, रॉयल सीमा हो गया, आंध्र प्रदेश, उसके बाद इन्हीं क्षेत्रों में तमिलनाडु जैसे क्षेत्रों में प्रकोप बढ़ा हुआ है, यहाँ पे लगातार तेज बारिश हो रही है, ठीक है। तो इसी संबंधित हम लोग डिस्कस करेंगे कि मिचोंग जो है वो किस देश के द्वारा इस चक्रवात का नाम मिचोंग दिया गया है। तो ये जो है मिचोंग नाम पड़ा है म्यांमार देश के द्वारा। और क्या है नाम की प्रक्रिया कि कैसे चक्रवात का जो नाम दिया जाता है वो क्या है प्रक्रिया, हर एक चीज को हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है नई दिल्ली की साख पर काला साया। यहाँ पे मेनली जो कहा जाता है जो इन्वेस्टिगेशन होता है, ठीक है, जो खुफिया एजेंसी होती है भारत की, तो यहाँ पे जैसे कनाडा द्वारा कहा गया, जो हाल में एक हत्या हुई थी उसमें भारत सरकार पर इल्जाम लगाया गया था, उसके बाद यूएसए के द्वारा भी इस पर इल्जाम लगाया गया। तो यहाँ पे यही बात कहा जा रहा है कि लगातार चाहे कनाडा हो, यूएसए हो, यूके हो, अभी हाल ही में चाहे वो मेहुल चौकसी का मामला हो, उसे किडनैप करने की बात की गई थी। ऐसा भारत सरकार पे आरोप लगाया गया था कि मेहुल चौकसी का किडनैप करने का प्रयास किया गया यूके से, ठीक है, वापस भारत लाने के लिए। तो ये सारे मुद्दे जो हैं कहीं ना कहीं भारत का जो इमेज है वो ग्लोबली खराब कर रहा है। इसके कारण जो है विश्वास कम होता जाएगा जो खास के हमारे नेबर कंट्रीज है, ठीक है। तो इसको हम लोग विस्तार से पढ़ लेंगे और क्या क्या कारण है, और सभी देश जो है कहीं ना कहीं अपने इंटेलिजेंस को उपयोग करते हैं, ठीक है, जासूस एजेंसियों का उपयोग करते हैं। और जहां तक की बात होती है वेस्टर्न कंट्री का, तो उनका जो भी इन्वेस्टिगेशन होता है उसकी सराहना की जाती है वैश्विक स्तर पर। वहीं भारत जैसे विकासशील देश जो होते हैं उनकी जो खुफिया एजेंसी ऐसी कार्य करती है तो उन्हें खटकने लगता है कि कहीं ये बराबर ना आ जाए, ठीक है। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है 2022 की सभी आत्महत्याओं में 1/3 जो है वो दैनिक वेतन भोगी, जो डेली कमाते हैं, किसान हैं, ऐसा कहा गया है NCRB के द्वारा। का रिपोर्ट में ऐसा कहा गया है कि 1/3 जो सुसाइड हो रहे हैं वो कहीं ना कहीं दैनिक भोगी और किसानों के द्वारा किए जा रहे हैं। तो जो किसान के द्वारा सुसाइड होते हैं उसके मुख्य कारण क्या है, जैसे कि इनपुट, जो लागत लगती है कृषि के लिए उसमें महंगाई बढ़ना, ठीक है, कीमतों की वृद्धि। उसके बाद जो अगला कारण हो जाएगा श्रम का लागत, उसके बाद कृषि उपकरण, कर्ज की परेशानी, जागरूकता की कमी, अंतर्राज्यीय जल विवाद जो कि नदी के जल का होता है, ठीक है, उसके बाद जलवायु परिवर्तन। तो ये सारी चीजें जो हैं कहीं ना कहीं किसानों को मजबूर कर दे रही है, उनकी स्थिति को और बदतर कर दे रही है, जिसके कारण वे मजबूर होकर आत्महत्या करते हैं, ठीक है। तो हर एक चीज को हम लोग विस्तार से पढ़ लेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक वर्ल्ड लोकेशन डिस्कस करेंगे जो है गुआना। तो गुआना जो है वो दक्षिणी अमेरिका का एक देश है। जॉर्ज टाउन जो है वो गुआना की राजधानी और गुआना का सबसे बड़ा शहर है और इसका आधिकारिक नाम जो है वो कोऑपरेटिव रिपब्लिक ऑफ गुआना है। यह दक्षिण अमेरिका के उत्तर मध्य भाग में है। गुआना शब्द का ऐतिहासिक प्रयोग हॉलैंड के 3 उपनिवेशों के लिए किया जाता है। यह उपनिवेश थे एक्सेक्यूबो, डेमेरारा और बेरबिश। वो ऐतिहासिक गुआना जो है वो अमेज़न नदी के उत्तर में था और ओरिनोको नदी के पूरब में था। यहाँ पर भारतीयों की संख्या भी काफी मात्रा में है, तो ये भी याद रखिएगा, यहाँ पे इंडियंस भी काफी मात्रा में है। यह भारतीय प्रजाति के लोग यहाँ अंग्रेजों के शासनकाल में लाए गए थे, ठीक है। और इस देश पर सबसे पहले पुर्तगालियों ने शासन किया और फिर 200 साल तक अंग्रेजों ने यहाँ पे शासन किया। तो गुआना की जो 4 प्रमुख नदियां हैं, कुरेंटाइन, बर्विश, डेमेरार, उसके बाद एक्सेक्विबो सभी जो है वो दक्षिण से बहती है और तट के पूर्वी भाग के साथ अटलांटिक में गिरती है। एक्सेक्विबो की सहायक नदियों में पोटारो, मजारुनी, उसके बाद कुयुनी उत्तर पश्चिम में बहती है और रुपुनी जो है वो दक्षिणी सवाना में बहती है। गुआना में लगभग 296 पर्वत हैं, जिसमें सबसे ऊंची बिंदु जो है वो मोंटे रोराइमा सबसे ऊंची चोटी है और सबसे प्रमुख पर्वत जो है वो माउंट अयंगन्ना है। ठीक है, हर एक चीज को हम लोग मैप में देख लेते हैं। सबसे पहले ये गुआना का मैप है, सबसे पहले इसका कैपिटल देख लेते हैं, जॉर्ज टाउन। ठीक है, ये इसका कैपिटल है। अब इसके सराउंडिंग्स को देख लेते हैं। सराउंडिंग कंट्रीज में जैसे ब्राजील हो गया, वेनेजुएला हो गया, ठीक है, और इसके नॉर्थ ईस्ट रीजन में अटलांटिक ओशन है। उसके बाद इसके ईस्टर्न पार्ट में सूरीनाम भी है। ठीक है, अब जहां तक इसके रिवर्स की बात करें तो कॉन्ट्रेनी रिवर है, डेमरार रिवर है, जो चीज़ें हम लोग अभी पढ़ रहे थे, बार्बिक रिवर है। ठीक है, उसके बाद माउंटेन्स की बात करें तो जैसे कि यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण माउंटेन्स है, जैसे पकराइमा, उसके बाद कानुकू माउंटेन, उसके बाद अकराई माउंटेन्स। तो कुछ चीज़ें ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। इसमें मेनली कहा जाता है चक्रवात के कारण हुई बारिश से चेन्नई में लगभग 6 लोगों की मौत हो गई है। और ये जो बारिश हो रही है वो चक्रवात मिचोंग, याद रखिएगा, चक्रवात मिचोंग के कारण हो रही है। लगभग 4 राज्यों में समस्या उत्पन्न हो गई है, उड़ीसा में, उसके बाद तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। ये 4 राज्य सबसे ज़्यादा प्रभावित है क्योंकि बंगाल की खाड़ी में सबसे ज़्यादा इसका प्रभाव है। तो इसी को हम लोग विस्तार से पढ़ लेते हैं। तो चक्रवात मिचोंग के बारे में, दक्षिण पश्चिम बंगाल की खाड़ी के ऊपर जो है वो चक्रवात मिचोंग बढ़ रहा है धीरे धीरे आगे। तो मिचोंग का नाम जो है वो म्यांमार द्वारा दिए गए सुझाव के आधार पर रखा गया है। इसका मतलब जो होता है ताकत और लचीलापन। तो ये जो चक्रवात है, चक्रवात मिचोंग, बंगाल की खाड़ी का चौथा चक्रवाती तूफान है। तो ये याद रखिएगा, इस साल में बंगाल की खाड़ी का चौथा चक्रवाती तूफान है। वहीं 2023 में हिंद महासागर में बनने वाला छठा चक्रवात है। तो ये याद रखिएगा, चौथा जो है बे ऑफ बंगाल में है। ठीक है, और जहां तक कि हिंद महासागर की बात है, इंडियन ओशन की बात है, वहां पे 6th है। चक्रवात मिचोंग एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है जो बंगाल की खाड़ी में उत्तर पश्चिम पर नजर आ रहा है। ठीक है, उसके बाद चक्रवात का नामकरण का प्रोसेस जान लेते हैं। तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन WMO प्रत्येक उष्णकटिबंधीय चक्रवात बेसिन के लिए तैयार की गई घूर्णन, मतलब कि जितने भी मेंबर्स हैं सभी को बारी बारी से नाम रखने का मौका दिया जाता है। तो घूर्णन नाम सूचियों के प्रबंधन की देखरेख करता है। विश्व स्तर पर विभिन्न महासागरीय घाटियों में उत्पन्न होने वाले चक्रवातों को उसके नाम उन क्षेत्रों के क्षेत्रीय विशिष्ट RSMC, ठीक है, जिसे कहा जाता है रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर, ठीक है, इसी को कहा जाता है क्षेत्रीय विशिष्ट मौसम विज्ञान केंद्र और उष्णकटिबंधीय चक्रवात चेतावनी केंद्र से प्राप्त किया जाता है। इसी के कारण, यही दोनों संगठन के कारण चक्रवात का नाम बारी बारी से दिया जाता है। दुनिया भर में कुल 6 RSMC हैं क्षेत्र, ठीक है, जिसे रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर भी कहा जाता है। इसको आगे के स्लाइड में हम लोग देख लेंगे कौन कौन से हैं, ठीक है। तो RSMC के जो सदस्य राष्ट्र हैं वे उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के लिए नाम प्रस्तावित करते हैं। उदाहरण के लिए भारतीय RSMC, उसके बाद जिसमें 13 देश शामिल हैं, क्षेत्र में बनने वाले प्रत्येक चक्रवात के लिए 13 नाम सामने रखे जाते हैं, ठीक है। प्रत्येक देश अपना अपना नाम रखता है और उसी के अनुसार जिसका जब बारी आता है उसका नाम दे दिया जाता है। तो पहले के अभ्यास में नामकरण परंपरा को आधिकारिक रूप से अपनाने से पहले उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का नाम जो है वो स्थानों, वस्तुओं या संतों के पर्व के दिनों के आधार पर रखा जाता था जिस दिन वे घटित होता था रहता है। तो उत्तरी हिंद महासागर पर उष्णकटिबंधीय चक्रवात के नाम दोहराए नहीं जाते हैं, एक बार उपयोग करने के बाद इसका दोबारा उपयोग नहीं किया जाता है। दक्षिण चीन सागर से एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात का नाम जो थाईलैंड को पार करता है और उष्णकटिबंधीय चक्रवात के रूप में बंगाल की खाड़ी में निकलता है, तो उसका नाम नहीं बदला जाता है। तो ये भी ध्यान रखिएगा, जो साउथ चाइना सी में चक्रवात का नाम रखा जाता है उसको हिंद महासागर में नहीं बदला जाता है। तो ये देख सकते हैं RSMC जो 6 महत्वपूर्ण RSMC हैं। तो पहला है साउथ वेस्ट पैसिफिक ओशन, ठीक है, इसी को कहा जाता है फिजी मेट्रोलॉजिकल सर्विस। उसके बाद दूसरा है साउथ वेस्ट इंडियन ओशन, उसके बाद बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी, उसके बाद वेस्टर्न नॉर्थ पैसिफिक ओशन और साउथ चाइना सी, उसके बाद इसी के कारण यहाँ पे नाम नहीं बदला जाता है, ठीक है। उसके बाद सेंट्रल नॉर्थ पैसिफिक ओशन, उसके बाद नॉर्थ ईस्ट पैसिफिक ओशन। तो ये 6 जो है RSMC हैं, इसे याद रखिएगा। एक चीज और जान लेते हैं कि चक्रवात के नाम अपनाने हेतु दिशा निर्देश क्या क्या है। तो नाम इस तरह चुना जाना चाहिए कि जिससे कि दुनिया भर में आबादी के किसी भी समूह के भावना का ठेस नहीं पहुंचे, ठीक है। नाम जो रखा जाता है चक्रवात का, तो किसी का भावना का ठेस ना पहुंचे, ठीक है। उसके बाद इसका स्वभाव बहुत ही अशिष्ट एवं क्रूर नहीं होना चाहिए, यह संक्षिप्त होना चाहिए, उच्चारण में आसान होना चाहिए, किसी भी सदस्य के लिए अपमानजनक नहीं होना चाहिए। और एक चीज याद रखिए कि जो नाम की अधिकतम लंबाई जो होगी वो 8 अक्षर में होगी, याद रखिएगा 8 वर्ड्स। और प्रस्तावित नाम को उसके उच्चारण और वॉइस ओवर के साथ प्रदान किया जाना चाहिए। तो उत्तरी हिंद महासागर पर उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के नाम दोहराए नहीं जाते, ये हम लोगों ने देख चुका है, ठीक है। तो ये कुछ चीजें थी, किसी का भावना नहीं ठेस पहुंचना चाहिए, किसी का अपमान नहीं होना चाहिए, और ये 8 वर्ड से ज्यादा का नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ।
तो इसमें कहा जाता है 1/3 of all 2022 suicides were of daily wages earner farmers says NCRB, मतलब कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो। ध्यान रखिएगा, तो इसी के बारे में अच्छे से पढ़ लेते हैं। तो NCRB की भारत में आकस्मिक मृत्यु और आत्महत्या ADSI 2022 report के अनुसार भारत में 2022 में कुल 1.7 लाख से अधिक आत्महत्याएं हुई। ये डेटा ध्यान रखिएगा, ठीक है। 1.7 लाख से अधिक आत्महत्याएं हुई है, जिसमें से लगभग 1/3 जो आत्महत्या हुआ है उसमें दैनिक वेतन भोगी जो डेली काम करके पैसा कमाते हैं और अपना घर चलाते हैं, और खेतीहर मजदूर और किसान शामिल है, 1/3 आत्महत्या में, ठीक है। तो जो NCRB का रिपोर्ट है, उसका वार्षिक रिपोर्ट, उसमें भारत में अपराध 2022 के रिपोर्ट के साथ मेनली इसका फुल फॉर्म कर दिया गया है, ठीक है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का, जिसमें कहा गया है कि 3 दिसंबर की रात को यह रिपोर्ट जारी किया गया जब राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में वोटों की गिनती खत्म हो गई। तो यहाँ पे वोटों की गिनती जो लाइन दिया गया है ये कहीं ना कहीं एक कटाक्ष की तरह रखा जाता है रूलिंग पार्टी का, मतलब कि कहीं ना कहीं अगर ये चुनाव से पहले इसका डेटा घोषित किया जाता तो ये प्रभाव डाल सकता था जो भी रूलिंग पार्टी है, ठीक है, जो अभी बहुत ही अच्छा परफॉर्म की है, 5 राज्यों में 4 राज्यों में जीत हासिल की है। आगे देख लेते हैं, तो इसमें सबसे मुख्य कारण कौन है जो आत्महत्या कर रहे हैं लोग, उसमें मैक्सिमम जो है वो SC ST community के हैं। तो SC ST लोगों के खिलाफ अपराध और अत्याचार सबसे अधिक हो रहे हैं। भारत में नवीनतम अपराध रिपोर्ट में राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना के साथ SC और ST के व्यक्तियों पर होने वाले अपराधों और अत्याचारों में समग्र वृद्धि देखी गई है। सभी की तुलना में 2022 में ऐसे मामलों में वृद्धि देखी गई है। पिछले वर्ष मिजोरम में 2021 में SC या ST लोगों के खिलाफ अत्याचार का कोई भी मामला नहीं था। वहीं 2022 में SC के खिलाफ अत्याचार के 5 मामले और ST के खिलाफ अत्याचार के 29 मामले दर्ज किए गए। SC और ST लोगों पर अपराध और अत्याचार की सबसे अधिक घटनाओं के साथ मध्य प्रदेश, राजस्थान शीर्ष 5 राज्यों में बना हुआ है। तो याद रखिएगा, सबसे ज्यादा SC और ST पे कम्युनिटी पे अत्याचार जो होता है वह MP और राजस्थान में होता है। और अन्य राज्यों की अगर बात की जाए तो जैसे बिहार, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा और पंजाब में भी जहां SC ST लोगों के खिलाफ अपराध और अत्याचार सबसे अधिक होता है, ठीक है। इसके अलावा भारत में अपराध रिपोर्ट से पता चला है कि पिछले वर्ष की तुलना में 2022 में राज्य के खिलाफ अपराधों के मामले में मामूली वृद्धि हुई है। गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम के तहत ऐसा कहा जाता है कि दर्ज मामलों में लगभग 25% की वृद्धि हुई है, ठीक है।
जो अपराध से संबंधित मामला है दर्ज कराया जाता है उसमें 25% की वृद्धि हुई है। आप आत्महत्या के आंकड़ों के मामले के बारे में जानते हैं कि क्या है मामला। तो दूसरी ओर भारतीय दंड संहिता की राजद्रोह धारा के तहत मामलों में नाटकीय रूप से गिरावट आई है। संभवतः राजद्रोह के मामले को स्थगित रखने के सुप्रीम कोर्ट के मई 2022 के फैसले के कारण ही ऐसा गिरावट देखने को मिला है। इसके अलावा जो रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि सरकारी अधिकारियों ने 2022 में 342 करोड़ से अधिक मूल्य के नकली भारतीय मुद्रा नोट जब्त किए हैं, जिसमें से 244 करोड़ मूल्य के FICN 2000 का मुद्रा नोट की प्रतियां थी। FICN का मतलब होता है कि फेक इंडिया करेंसी नोट। इसके बाद 500 रुपए भी जब्त किए गए जो इसमें जब्त किए गए थे। 2021 से FICN जब्ती की प्रवृत्ति को ध्यान में रखते हुए करेंसी नोट जो है इसमें बंद की गई मुद्रा भी शामिल है। ठीक है, तो ADSI जिसे कहा जाता है accidental deaths and suicide in India, उसी को ADSI 2022 की रिपोर्ट में प्रकाशित आत्महत्या के आंकड़ों से पता चला है कि वर्ष में अधिकतम आत्महत्या जो है वो महाराष्ट्र, तमिलनाडु, महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा आत्महत्या किया गया 22,746, वहीं तमिलनाडु में 19,834, मध्य प्रदेश में भी 15,386। तो इसी तरह से 2-3 स्टेट्स का नाम याद रखिए, टॉप 2-3 याद रखिए बस। उसके बाद दैनिक वेतन भोगी, कृषि श्रमिकों और किसानों के अलावा यहाँ पे एक बात और कहा जाता है, 2022 में आत्महत्या के 9.6% मामले ऐसे लोगों पे थे जो स्वरोजगार या वेतन भोगी पेशेवर थे। इसके बाद बेरोजगार व्यक्तियों का नंबर आता है, जो 2022 में भारत में दर्ज की गई सभी आत्महत्याओं में से जो बेरोजगार लोग हैं वो अब अगर आत्महत्या कर रहे हैं तो 9.2% ऐसे व्यक्ति जो आत्महत्या किए हैं वो बेरोजगार थे। तो इस वर्ष में दर्ज की गई सभी आत्महत्याओं में से 12,000 से अधिक जो है वो छात्र ने आत्महत्या की है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा जो आत्महत्या है वो दैनिक वेतनभोगी और कृषक वर्ग के लोग किए हैं। तो आत्महत्या के कारण के बारे में हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे कुछ राज्यों या केंद्र शासित प्रदेश जैसे पश्चिम बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, ठीक है, तो ये सारे राज्यों में किसानों के साथ साथ कृषि मजदूरों की जो हत्या है, आत्महत्या किया है, यहाँ पे शून्य रिपोर्ट किया गया है, ऐसा ADSI की रिपोर्ट में कहा गया है। ठीक है, कि इन राज्यों में आत्महत्या शून्य देखी गई है। 2022 में आत्महत्या से मरने वालों की लगभग 48,000 महिलाओं में से ADSI की रिपोर्ट में पाया गया है कि यहाँ पे कहा जाता है कि 52% जो महिलाएं हैं वो होम मेकर हैं जो आत्महत्या की हैं, और 14% जो महिलाएं हैं वो महिलाएं दैनिक वेतन भोगी, मतलब कि वो लेबर्स के रूप में काम करती है या फिर कहीं और भी कार्य करती है, जो 14% महिलाएं ने आत्महत्या की है। तो सर्वेक्षण से यह भी पता चलता है कि 2022 में 28 ट्रांस व्यक्तियों के भी आत्महत्या के आत्महत्या से मृत्यु हुई है, ठीक है, ट्रांसजेंडर्स का। उसके बाद रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि 2022 में रिपोर्ट की गई आत्महत्या के सबसे आम कारण में से है जो पारिवारिक समस्या। पारिवारिक समस्या रियल में भी बहुत बड़ा समस्या है, ठीक है, क्योंकि बड़े बड़े अधिकारी भी मैंने देखा है वो टूट जाते हैं पारिवारिक समस्या के कारण, ठीक है। तो पारिवारिक समस्याएं और बीमारी जो है वो भी एक आत्महत्या का प्रमुख कारण है, जो कुल मिलाकर वर्ष में सभी आत्महत्याओं में से लगभग आधे का जिम्मेदार है, ठीक है, पारिवारिक समस्या और बीमारी। इसके बाद नशीली दवाओं का दुरुपयोग, शराब की लत, विवाह संबंधी मुद्दे आदि का स्थान लेता है, जिसके कारण आत्महत्या लोग करते हैं। हालांकि विवाह संबंधी मुद्दों के अंतर्गत अधिकांश लोग जो हैं वो महिलाएं ही होती हैं और कहीं ना कहीं दहेज से पीड़ित होती है, विशेष रूप से दहेज संबंधी, ठीक है, कारण के कारण ज्यादा से ज्यादा महिलाओं की आत्महत्या की जाती है, ठीक है। किसानों के बारे में हम लोगों ने शुरुआत में ही पढ़ लिया था इनपुट, ठीक है, इनपुट जैसे कि जो किसानों के लिए जरूरी होती है कृषि के लिए इनपुट लागत वो वृद्धि बढ़ रही लगातार, उसकी कीमत। उसके बाद क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है, अंतर्राष्ट्रीय जल विवाद जो हो रहा है, उसके बाद जागरूकता की कमी, उनके पास कृषि की नवीन शैली नहीं होती है, उसके बाद खाद की सही पहुंच नहीं होती है। ये सारी चीज़ें हैं जो किसान को ज़्यादा कर्ज का बोझ बढ़ जाता है, जिसके कारण वे आत्महत्या कर लेते हैं, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा मामला कि आत्महत्या में सबसे ज़्यादा जो आत्महत्या कर रहे हैं लोग वो डेली वेतन भोगी हैं, डेली वेज कमाने वाले, और जो किसान हैं वो आत्महत्या में सबसे ज़्यादा भागीदार है। इसलिए इन स्थितियों को सुधारने के लिए लगातार सरकार प्रयास कर रही है। इसी के लिए जो है एक उदाहरण दिया जा सकता है मनरेगा का, कि ज़्यादा से ज़्यादा सरकार चाह रही है कि जो ग्रामीण स्तर पे लोग हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम 100 दिन की गारंटी कार्य की मिल जाती है, ठीक है। इसी के लिए कि लोगों का जो कर्ज है उसे समाप्त किया जा सके। और भी बहुत से स्कीम चलाए जा रहे हैं सरकार के द्वारा जिससे कि कृषि को और ज़्यादा प्रोत्साहित किया जा सके, ठीक है, सुरक्षित रखा जा सके। अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। इसमें कहा जाता है a dark shadow on New Delhi's credibility. यहाँ पे बस इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स जो हैं इंडिया के, उस पर उंगली उठाई जा रही है लगातार। जैसे सबसे पहले कनाडा का मामला है, जिसमें निज्जर हत्या पर भारत सरकार पर आरोप लगाया गया कनाडा के प्रधानमंत्री के द्वारा कि निज्जर की हत्या की गई है भारत सरकार के द्वारा, जिसका भारत ने पूरी तरह से विरोध किया। उसके बाद अमेरिका से कहा गया कि अखिल गुप्ता जो है वो ड्रग्स इन्फोर्समेंट एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित कुछ मामले में दोषी पाए गए हैं। ऐसा कहा गया कि इसमें भी भारत का साजिश है, भारत सरकार कहीं ना कहीं इसमें दोषी है। उसके बाद कतर के मामले में अभी जो 8 नेवी ऑफिसर्स को फांसी की सजा सुनाई गई है, ये भी कहीं ना कहीं अतार्किक है। उसके बाद नेपाल, पाकिस्तान, उसके बाद और भी जो नेबर कंट्रीज है, यहाँ पे कहीं ना कहीं जो भारत का स्टेटस है उसे ग्लोबल स्तर पे खराब करने की बात की जा रही है। इसी को कहा जाता है a dark shadow on New Delhi's credibility, ठीक है। तो इसी को हम लोग विस्तार से पढ़ लेते हैं। तो नई दिल्ली की साख पर काला साया, जासूसी, खुफिया जानकारियों और गुप्त अभियानों, जबकि सभी कंट्री जो है लगातार यही कार्य कर रहे हैं। यूएसए हो गया, उसके बाद यूके हो गया, कनाडा हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, तो ये सारे अगर कोई भी इन्वेस्टिगेशन कार्य करते हैं टेररिज्म को, उसके टेररिस्ट को ख़त्म करते हैं तो उसकी सराहना की जाती है। वहीं अगर इंडिया जैसा विकासशील देश अगर इस तरह कार्य करता है तो ये इसकी अवहेलना करते हैं, ठीक है, इसका विरोध करते हैं। इन्हें लगता है कि कहीं ना हमारे साथ खड़ा होना शुरू कर दे, ठीक है। तो यही एक विचार है जिसके कारण इस तरह के नए नए हथकंडे अपनाए जाते हैं वेस्टर्न कंट्री के द्वारा। तो इसी को आगे पढ़ लेते हैं। इसी में कहा जाता है कि कभी कभी किसी मिशन को अंजाम देते हुए पकड़ा न जाए। सार्वजनिक कूटनीति की अधिक दृश्यमान दुनिया में एकमात्र नियम यह है कि कभी भी झूठ बोलते हुए या जो सच हो सकता है उसे नकारते हुए न पकड़ा जाए। उत्तरी अमेरिका में वांछित खालिस्तानी अलगाववादियों को निशाना बनाने के लिए एक भारतीय नागरिक के खिलाफ संयुक्त राज्य अमेरिका के न्याय विभाग के अभियोग का हाल ही में प्रकाशन हुआ, जिसमें कहा गया कि एक सरकारी अधिकारी, तो यहाँ पे इसलिए सरकार को जिम्मेदार ठहराया गया क्योंकि यहाँ पे सरकारी अधिकारी को दोषी माना गया। तो एक सरकारी अधिकारी के आदेश पर जो अकेले काम कर रहा था या नहीं, अभी तक यह अप्रमाणित आरोप है जिसे जांच कायम रखना चाहिए, लेकिन फिर भी इसने गुप्त क्षमता और सार्वजनिक संदेश दोनों के मामले में जो भारत सरकार है उसकी विश्वसनीयता पे एक काला धब्बा लगा दिया है, ठीक है, काली छाया बना दिया है जिसे संबोधित किया जाता है। तो यहाँ पे यही बात है, गहन जांच से पता चलेगा कि भारत के कार्य उसके मूल्यों और हितों के अनुरूप है या नहीं। तो इसी में कुछ ऑपरेशंस की बात की जा रही है, जैसे कई खुफिया अभियानों के बारे में बताया जा रहा है। इसमें 2018 में अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र में भारतीय तटरक्षक द्वारा संयुक्त अरब अमीरात की राजकुमारी लतीफा की जबरन वापसी से लेकर यूनाइटेड किंगडम, हमेशा से देखा गया है कि जो ब्रिटेन है भारत से इतने बड़े बड़े चोर जो हैं, ठीक है, चाहे वो विजय माल्या हो या फिर मेहुल चौकसी हो, ये सारे लोग जो हैं वो ब्रिटेन में भाग जाते हैं और जिससे कि भारत लाना चाहता है तो उस पर आरोप लगाते हैं कि ये फिर इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है खुफिया एजेंसियों के द्वारा ये अत्याचार किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ भारत के इतने बड़े संसाधन को अगर कोई देश लेके जा रहा है, अगर कोई व्यक्ति उस देश में रख रहा है और अगर वो देश उसका संरक्षण कर रहा है तो कहीं ना कहीं उस देश पे भी सवाल उठना चाहिए। यहाँ पे उल्टे भारत पे ही सवाल उठाया जा रहा है। तो इसी की बात यहाँ पे कहा जा रहा है कि यूनाइटेड किंगडम की एक अदालत ने 2021 में भारतीय एजेंसियों के लिए काम करने वाले कथित ब्रिटिश नागरिकों द्वारा एंटीगुआ से डोमिनिका तक बिजनेसमैन मेहुल चौकसी के अपहरण के प्रयास और दोषी ठहराए जाने की आलोचना की। जासूसी के आरोप में 8 जो है भारतीय नौसैनिक अधिकारी को कतर में मृत्यु की सजा सुनाई गई, जिसके खिलाफ अभी भी अपील जारी है। जबकि 2016 के पाकिस्तान में पूर्व भारतीय नौसैनिक अधिकारी कुलभूषण जाधव के खिलाफ अतिरिक्त न्यायिक सैन्य अदालत में चल रहे मुकदमों को भारत ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में चुनौती दी। तथ्य यह है कि वह एक मित्रवत पड़ोसी ईरान से अपना व्यवसाय संचालित कर रहा था, ठीक है, फिर भी यहाँ पे समस्या उत्पन्न हो गई। इस बीच न केवल पाकिस्तान में बल्कि नेपाल, इटली, ब्रिटेन और थाईलैंड में भी वांछित खालिस्तानी और पाकिस्तानी गुरुओं के खिलाफ कथित अभियानों की एक सूची के प्रसार को भारतीय सुरक्षा प्रतिष्ठान की वैश्विक पहुंच के प्रमाण के रूप में मीडिया में सराहा गया है। तो मीडिया में सराहे जाने से भारत दोषी नहीं हो सकता ना। तो यह याद रखना चाहिए कि सरकार ने अब तक यह स्वीकार नहीं किया है कि उसने इसमें से किसी भी ऑपरेशन का आदेश दिया, लेकिन वह इस व्याख्यान के खिलाफ नहीं है कि सुरक्षा एजेंसियों को उन्हें अंजाम देने के लिए सशक्त किया गया है। सही बात है कि जैसे कि यहाँ पे दो मुहा बात हो गया ना कि अगर वेस्टर्न कंट्री कोई भी वही कार्य करता है तो उसे सराहा जाता है, और अगर इंडिया के द्वारा, इंडिया के जासूस संगठनों द्वारा ऐसा कार्य किया जाता है, वो भी तो अपने देश की गरिमा को बचाने के लिए ये कार्य कर रहे हैं, तो उसे फिर इस तरह से जो ग्लोबल प्लेटफॉर्म है वहां पे हतोत्साहित क्यों किया जाता है। आगे देख लेते हैं, सरकार को नवीनतम आरोपों से जुड़े परेशान करने वाले सवालों से निपटना चाहिए। इस संदर्भ में कहा जाता है कि सरकार को अमेरिका द्वारा न्यूयॉर्क में गुरपतवंत सिंह पन्नू की हत्या की साजिश का, जो कनाडा में हरदीप सिंह निज्जर की हत्या से भी जुड़ा हुआ है, ऐसा संकेत रखा गया है, ऐसा संदेह जताया जा रहा है यूएसए और कनाडा के द्वारा। तो कनाडा द्वारा जो निज्जर हत्या पर उसके प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो द्वारा लगाया गया सीधा आरोप कि भारत सरकार इसका आरोपी है, जो हरदीप सिंह निज्जर की हत्या हुई थी, जिसमें भारत ने क्लियरली नकारा था कि ऐसा साजिश भारत कभी भी नहीं करता है। आरंभ करने के लिए जो अमेरिकी अभियोग का पाठ दो साजिशों को उजागर करता है, एक भारतीय द्वारा किया गया जिस पर आरोप लगाया गया कि निखिल गुप्ता, जिसे कथित तौर पर एक वरिष्ठ सरकारी खुफिया अधिकारी द्वारा निर्देशित किया गया था, और दूसरा जो है संघीय जांच मतलब कि सीबीआई द्वारा किया गया है, और ड्रग एनफोर्समेंट एडमिनिस्ट्रेशन उसे हिटमैन के रूप में एक गुप्त अधिकारी मानती है। ठीक है, ये सिर्फ फंसाने का एक तरीका है बस कि किसी भी तरह से भारत सरकार का जो इमेज है वो वैश्विक स्तर पर खराब किया जाए। तथ्य यह है कि अमेरिकी सरकार ने भारत के साथ वह सब साझा नहीं किया। यहाँ पे भी क्लियर कहा जाता है कि अमेरिकी सरकार ने भारत के साथ जो सीक्रेट इंफॉर्मेशन थी उसको शेयर नहीं किया, अन्यथा किए गए दावों पर सवाल उठती है कि दोनों देश इस वर्ष सुरक्षा सहयोग के लिए शिखर पर भी मिले थे, शिखर सम्मेलन में भी मिले थे। जब श्री ट्रूडो ने संसद में अपना बयान दिया तब भी उन्हें साझा न करने से नई दिल्ली को अमेरिकी अभियोग का विवरण प्रदर्शित करने होते पर शर्मिंदा होने से बचाया जा सकता था। ठीक है, तो यही बात है कि जब हम लोग मिले, G20 में मिले और भी बहुत जगह प्लेटफॉर्म पे मिलते हैं, फिर भी वहाँ पे परेशानी जो है वो साझा नहीं किया गया, डायरेक्ट पब्लिकली कर दिया गया। ठीक है, पब्लिक न्यूज पे लाया गया, तो ये भी तो कहीं ना कहीं तरीका जो है वो बहुत ही खराब है। इसके बजाय अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच दो बैठकें हुई। उसके बाद विदेश मंत्री की भी लगातार बैठकें हुई, ठीक है। उसके बाद जो डिफेंस मिनिस्टर है उसकी भी लगातार बैठकें हुई वैश्विक स्तर पे। तो इतनी लगातार बैठकें हुई। फिर राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल और उनके अमेरिकी समकक्ष NSA Jack के बीच भी कई बैठकें हुई। तो ऐसा प्रतीत होता है कि सुलिवन साथ ही CIA मतलब कि जो USA का इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है, ठीक है, जो USA का इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है CIA, और इंटेलिजेंस प्रमुखों के अनुसार अमेरिका ने भारत को आगाह किया है, लेकिन उसने एकत्रित की गई पूरी जानकारी का खुलासा नहीं किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे वेस्टर्न कंट्री का भी चाल रहता है। तो भरोसा अभी भी एक मुद्दे पर है। अमेरिका के लिए यह भी स्पष्ट रूप से कहा जाता है कि वह भारत द्वारा भी, जैसे बात हो पन्नू की या निर्जर और खालिस्तानी अलगाववादी आंदोलन पर साझा की गई जानकारी पर भरोसा नहीं करता है और इसलिए वह उसकी गतिविधियों पर अंकुश लगाने की तुलना में उसके खिलाफ साजिश पर अधिक ध्यान केंद्रित करता है। तो भारत के लिए श्री पन्नू की कट्टरपंथी बयानबाजी, यहाँ तक कि एयर इंडिया की उड़ान के खिलाफ धमकी प्रसारित करने, और तो यहाँ पे भी कहा जा सकता है कि धमकी दिया गया था पन्नू के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पे राजनयिकों और दूतावासों को धमकी देने से भारत की गहरी चिंताओं को देखते हुए अमेरिका की कार्रवाई जो है वो विश्वास का उल्लंघन कर रही है। ये कार्रवाइयाँ 2008 में खुफिया जानकारी साझा करने की प्रकृति की याद दिलाती है, जब अमेरिका ने भारत को आसन 26/11 आतंकी खतरे के बारे में चेतावनी दी थी, लेकिन यह नहीं बताया कि जानकारी का स्रोत जो है वो लश्कर तैयबा ऑपरेटिव था। तो ये भी बात है कि अमेरिका जो भी जानकारी देता है वो आधा अधूरा देता है, जिसके कारण समस्या और भी बड़ी हो जाती है, जिससे 2009 में एक और नापाक योजना का भारत में अटैक किया गया, ठीक है, आतंकियों द्वारा। तो अमेरिका द्वारा हेडली को गिरफ्तार करने के बाद उसने एक प्ली बार्गेन में प्रवेश किया, जिसका मतलब था कि जिस व्यक्ति ने लक्ष्य तय किया है और हमले की सटीक योजना बनाई है उसे भी न्याय के कटघरे में नहीं लाया जा सकता। भारत और सरकार को मुकदमे के लिए वीडियो कैमरे के माध्यम से उसकी गवाही लेने के लिए मजबूर किया गया। तो ये सारी चीजें जो है कहीं ना कहीं वेस्टर्न कंट्री का एक तरफा सोच दिखाई देता है, ठीक है। अब देख लेते हैं जो भारत के पड़ोसी देश पे इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है। इससे भी आगे भारत को पड़ोस पर मामले के प्रभाव का समाधान करना चाहिए। श्रीलंका और बांग्लादेश जैसे देश जो है वो कनाडा के मुद्दे पर भारत के साथ खड़े थे, लेकिन जैसे ही अमेरिकी अभियोग का विवरण सामने आया, इस्लामाबाद ही नहीं बल्कि दक्षिण एशियाई राजधानियां भी अपने देशों में भारतीय एजेंसियों के पदचिन्हों का अध्ययन कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं विश्वास खराब किया गया यूएसए के द्वारा मेनली। पहले तो कनाडा ने शुरुआत किया, उसके बाद यूएसए उसका सपोर्ट कर रहा है, और इसी के कारण देख सकते हैं श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश हो गया, या फिर साउथ ईस्ट एशियन के जो कंट्रीज हैं वो कहीं ना कहीं भारत पे भी प्रश्न चिन्ह उठा रहे हैं। तो साउथ ब्लॉक और पड़ोस में उनके दूतावासों को पड़ोसियों को आश्वस्त करने के लिए अतिरिक्त प्रयास करना होगा, खासकर काठमांडू, ढाका, माले और कोलंबो में, जहां घरेलू राजनीति में भारत के हाथ हैं। मतलब कि भारत ऐसा माना जाता है कि ये सारे जो पड़ोसी देश हैं यहाँ पे राजनीति में भी भारत हस्तक्षेप करता है, ठीक है, ऐसा आरोप लगाया जा रहा है। तो आखिरकार इस प्रकरण का अस्थायी प्रभाव उस छवि में निहित होगा जिसे आखिरकार इस प्रकरण का अस्थायी प्रभाव उस छवि में निहित होगा जिसे भारत दुनिया के सामने पेश करना चाहता है, एक कठोर शक्ति के रूप में जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नाराजगी का जोखिम उठाने के लिए तैयार है। तो यही बातें पूरा का पूरा कहा जाता है कि वेस्टर्न कंट्री के द्वारा ऐसा लगता है उन लोगों के कि इन्वेस्टिगेशन सिर्फ हम ही लोग करते हैं, बाकी जो इंडिया जो कर रहा है कहीं ना कहीं वो उल्लंघन कर रहा है, हमारे सोच का उल्लंघन कर रहा है, हमारे प्लानिंग का उल्लंघन कर रहा है। तो कोई भी अगर एजेंसी है किसी देश का के अंडर आता है तो वो उस देश की गरिमा के अनुसार, उसके इंटरेस्ट के अनुसार ही कार्य करेगा, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं वैश्विक स्तर पर बस भारत का इमेज खराब करने की बात की जा रही है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो आज हमने the Hindu के न्यूज़पेपर में पढ़ा। तो कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट करके बताएं। मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.